हम सबी को उस चीज की कीमत तभी समझ में आता है जब वो चीज हमारे पास नहीं होता है यहीं इनसान की फिद्रत है यहीं वज़ा है कि जब सरदीम के एमोसन में सुरज कोछी दिन नहीं दिखाई देता है तब हम सब को सुरज की कीमत पता चलता है आज हम जानेंगे सुराज और चांद के इंट्रेस्टिंग फैक्ट के बारे में कि आपको पता है सुराज क्यों परकास देता है कि आपको पता है चांद क्यों चमकता है आज हम इन सभी के बारे में बहुती इंट्रेस्टिंग फैक्ट को जानने बाले है अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइक़न को भी ओल कर दे क्योंकि इस चैनल पर हमेशा आपको बहुती यूजफूल फैक्ट मिलती रहती है और आपने सब्सक्राइब कर ली है तो थैंक्यू सो मच हेलो फ्रेंड मैं हो मुस्तफा और आप देख रहे हैं फैक्ट भाजी यूटूब चैनल तो चलिए शुरू करते हैं सूर्ज हमारे सूर्य मंडल के एक तेजस्बी तारा है जो पिर्थिभी के जलबायू और मुसम को कंट्रोल करता है यानि क्यों उसके लिए जिम्मेदार है चलिए हम जानते हैं कि सूरज कितनी तेजस्बी है इस बात का अनुमान आप इस बात से लगा सकते हैं कि सूरज का अंदर भाग का तापमान एक करोड उननपचास लाख निनानब्बे हजार साथ से चब्विस डिग्री सेल्सियस है क्या आपको पता है बग्यानिकों को मनना है कि सूरज एक ग्यंस का गोला है जो 72% हेड्रोजन, 26% हिलियम और 2% कार्बन एंड अक्सिजन से बना हुआ है सूरज हमारे धर्ती से करीब एक से न गुना बड़ा है सूरज की रोषनी हमारे धर्ती पर आने के लिए 8 मिनट 17 सेकेंड का समय लगाता है सूरज का गुरुत्व आकरशन इतना सक्ति साली है कि 6 अरब किलो मिटर की दूरी बाले पलानिट भी इनकी गुरुत्व आकरशन बलके कारण परिकर्मा करता है इसी हिसाब से अगर कोई भी गरह का चीज सूरज के 22,000,000 किलो मिटर के छेतर में आता है तो सूरज उसको अपनी ओर खिच लेता है ऐसा नहीं है कि सूरज ही पूरी आकास गंगा में सबसे ज़्यदा तेजस्बी तरह है हमारे अकास गंगा में कई सारे ऐसे तारा है जो सूरज से कई गुना ज्यादा तेजस्बी और बड़ा है जैसे हमारे पिर्थिवी लगायत अन्यगरह सूरज की परिकर्मा करता है उसी तरह सुरज भी अन्य गरहों को लेकर अपनी अकास गंगा में मध्यम भाग की चकर लगाता है हमारे सोर्य मंडल के सभी गरह को अकास गंगा की एक चकर लगाने के लिए लगबग 25 करोड साल लग जाता है क्या आपको पता है जितने भी पूरी सोर्य परिवार है उसका 99.86% वजन सिर्फ सोर्य की है चलिए हम सभी थोरा चांद पर नजर डालते हैं चांद हमारे पिर्थिवी के एक लोता उपगरा है बग्यानिकों को मानना है कि आज से 4-50 करोड सार पहले थाया नाम का उलका पिर्थिवी से टकराया था जिसके वज़ा से पिर्थिवी के कुछ टुकरा तूटकर अलग हो गया था जो की बाद में चांद बना क्या आपको पता है चांद का वजन करीब 81 अरब टन है चांद का व्यास धर्ती के व्यास का सीर्फ 14 हिसा है और चांद का छेत्रफल अफरिका के छेत्रफल के बराबर है यानि कि चांद का व्यास 3476 किलो मिटर है चांद को पिर्थिवी का परिकर्मा करने में 27.3 दिन लगता है हम सबी देखते हैं कि चांद रात के समय में चमकता हुआ नजर आता है सचाए ये है कि चांद के कोई खुद का रोसनी नहीं है ये सुरज का परकास परने पर चमकता हुआ दिखाई देता है चांद और पिर्थवी बीच की दूरी करीब 3,84,000 किलो मिटर है सबसे पहले चांद पर कदम रखने वाला अंतरिक सियात्री उने से उनहतर में ओपवलो 11 मिशन पर गए निल आर्म अश्ट्रोंग थे निल आर्म अश्ट्रोंग जो पहली बार चांद पर कदम रखा था उसका निशान आज भी मौझूद है और माना जाता है कि ये और कईयों साल तक मौझूद रहेगा माना जाता है कि चांद पर बायू मंडल ना होने के कारण चांद पर किसी भी व्यक्ति का कदमों का निशान हमेशा बना रह सकता है क्या आपको पता है, चांद पर इंटरनेट की गती बहुत ही अधिक है, नासा के द्वारा चांद पर वाइफा कनेक्शन की सुविदा उपलब्ध करवाई गई है, जो एक बिश्व रेकोर्ड है, चांद पर वाइफा कनेक्शन के स्फीड, उन्नाइस Mbps का है, ऐसे ही जबर इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए हमारे चैनल फैक्ट वाइजी यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और लाइक, कोमेंट, शियर करना बिलकुल ना भुले,